Hey guys, I am Faiz Memon and you are watching Zuru Guidelines. Guys, आज से हम स्टार्ट करेंगे बायोलॉजी। गाइस, मैं सबसे पहले बायोलॉजी में जो है वो ह्यूमन फिजियोलॉजी से class 11 से स्टार्ट करूंगा। मैं वीडियोस ट्राई करूंगा, अपना बेस्ट एफर्ट दूंगा कि आपको वीडियोस जो है रेगुलरली मिलती रहे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस चैनल पे थ्री कंटेंट्स और हैं, जैसे कि Motivation है, Case studies है और Career guidance के रिलेटेड जो वीडियोस है अब तक आपको इस चैनल पे मिल रहे थे। लेकिन बायोलॉजी जो है एक और कंटेंट जो है मैंने ऐड कर लिया है। सो उसकी उन सबको मुझे एक साथ लेकर चलना है। सो मैं अपना एक बेस्ट एवर ट्राई करूँगा कि आपको जो है वीडियो रेगुलरली मिलता रहे। और आज मेरा First Lecture है बायोलॉजी का और मैं स्टार्ट करूँगा ह्यूमन फिजियोलॉजी से। देखता हूँ आपका एक, मुझे एक फीडबैक चाहिए कि कैसा लगा आपको Lecture. आप पूरा Lecture ज़रूर देखिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा। मतलब अगर कोई teaching style में प्रॉब्लम है या फिर कुछ भी एक डाउट है आपको तो मुझे comment section पे भी आप बता सकते हैं या फिर मुझे आप instagram पे बता सकते हैं। मेरा instagram का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और पहले मेरे क्लास को शुरू करते हैं।
सो गाइस, अब हम आ चुके हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। गाइस, यहाँ पे मैंने फुल जो है NCERT बेस्ड जो है नोट्स प्रिपेयर किए हैं। गाइस, मेरा आप ये एक सजेशन रहेगा कि मैंने यहाँ पे NCERT में मोस्टली क्या होता है कि जो लैंग्वेजेस होते हैं थोड़ा सा टफ होता है, जिसको अंडरस्टैंड करना थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। सो, मैंने एक जो है ईजी वे में जो है नोट्स को प्रिपेयर किया है। और गाइस, अगर आप NCERT ये वीडियो जब देख रहे हैं तो आप अगर NCERT जो बुक है उसको आपको लेके बैठेंगे सो आपके लिए एक बेनिफिट होगा, क्योंकि मैं आपको कुछ जो है बीच बीच में बताता रहूँगा कि ये पॉइंट जो है अंडरलाइन करिए, ये शायद एक इंपॉर्टेंट है, नीट पर्सपेक्टिव जो है वो इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड एग्जाम में शायद या फिर आपके जो स्कूल एग्जाम है उसमें ये आ सकता है। सो गाइस, प्लीज़ मेरा एक थोड़ा सा रिक्वेस्ट है कि आप ज़रा NCERT बुक लेके जो बैठिए या फिर आप वीडियो को अच्छी तरह से सुन भी सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Guys, chapter 16 digestion and absorption, NCERT page number 257। Guys, मेरे जो बुक है उसमें 257 है। अगर आपकी कोई भी बुक है तो वो आगे पीछे एक दो पेज नंबर जो है आगे पीछे हो सकता है। सो गाइस, चलिए बात कर, स्टार्ट करते हैं अब इंट्रोडक्शन से। सो इंट्रोडक्शन का पहला पॉइंट जो है वो है food is a basic requirement of all living organism. Guys, food जो है वो एक बेसिक रिक्वायरमेंट है किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का। अगर हम कुछ मेजर कंपोनेंट्स की बात करें फूड में तो मेजर कंपोनेंट्स जो है वो है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड फैट। और विटामिन्स एंड मिनरल्स जो है वो स्मॉल क्वांटिटीज़ में किसी भी फूड में जो है प्रेजेंट होते हैं। लेकिन अगर हम मेजर कंपोनेंट की बात करें तो मेजर कंपोनेंट किसी भी फूड में ये थ्री कंपोनेंट्स जो है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड फैट्स वो ऑलवेज प्रेजेंट होंगे ही।
Guys, food provide energy and organic materials for growth and repair of tissues. Guys, food जो है वो एनर्जी प्रोवाइड करता है एंड जो है हेल्प करता है ग्रो करने के लिए टिश्यूज़ के लिए। गाइस, यहाँ पे ऑर्गेनिक मटेरियल्स जो है वो है लिपिड्स है या फिर प्रोटीन्स है या न्यूक्लिक एसिड है, ये सब जो है वो ऑर्गेनिक मटेरियल्स में इंक्लूड किया जाता है। Water plays a key role in metabolic process. अब गाइस यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि ये NCERT में तो लिख दिया मेटाबॉलिक प्रोसेस, अगर आपको ये नहीं पता है तो मेटाबॉलिक प्रोसेस के लिए मैंने एक डेफिनेशन छोटा सा लिखा है ब्रैकेट में, that is organic process in cell और organism that is necessary for life. Guys, किसी भी एक सेल के लिए या फिर किसी भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए मेटाबॉलिक प्रोसेस जो है वो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एंड ये जो वाटर है वो भी एक की रोल प्ले करता है मेटाबॉलिक प्रोसेस में and to stop dehydrating the body. Dehydration को प्रिवेंट करने के लिए भी वाटर जो है एक प्ले जो है एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो गाइस, यहाँ पे एक थोड़ा सा एमसीक्यू बन सकता है फर्स्ट लाइन से ही कि we blank is the basic requirement of all living organism. So यहाँ पे आप फूड आंसर लिख सकते हैं। मेजर कंपोनेंट जो है वो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड फैट है। विटामिन एंड मिनरल्स छोटे से कंपोनेंट क्वांटिटीज में प्रेजेंट होते हैं। फूड जो है वो एनर्जी प्रोवाइड करता है और ऑर्गेनिक मटेरियल्स उसमें होते हैं, सो ग्रोथ एंड रिपेयर हो सकता है टिश्यूज़ का। और वाटर जो है वो प्ले रोल प्ले करता है, की रोल प्ले करता है मेटाबॉलिक प्रोसेस या फिर बॉडी को डिहाइड्रेटिंग करने से वो प्रिवेंट करता है। कई सब आगे बढ़ते हैं तो आगे में है बायोमैक्रोमोलिक्यूल्स, यानी कि जो बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं present in food that can not be taken by our body. बहुत बड़े मॉलिक्यूल्स जो है, बिग मॉलिक्यूल्स जो है वो हम अपनी बॉडी में है जो है वो डायरेक्टली नहीं ले सकते, उसका जो हमारा बॉडी है वो ज़्यादा एक्सेप्ट नहीं करता ये बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स के लिए। सो ये जो प्रोसेस है, the process of conversion of complex substance into simple absorbe absorbable substance is called digestion. Guys, ये प्रोसेस जो है कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस को छोटे से सिंपल सब्सटेंस को कन्वर्ट करने के लिए इसको हम बोलते हैं Digestion. गाइस, ये जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये जो हमारा पूरा सिस्टम है वो दो मैटर से चलता है। पहला मैटर जो है वो है मैकेनिकल मैटर एंड दूसरा जो है बायोकेमिकल मैटर्स। शायद आपको एक एमसीक्यू ऐसा बन सकता है यहाँ पे कि डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो कैसे कैरी आउट होता है, कौन से दो मैटर्स से होता है, या फिर ब्लैंक दो ब्लैंक मैटर्स ऐसा ऑप्शन आ सकता है। ऑप्शन में ऐसा आ सकता है कि ए मैकेनिकल है, दूसरा है बायोकेमिकल है, सी जो है बोथ ऑफ द अबव है और जो डी है वो नन ऑफ देम है। सो, यहाँ पे both of the above answer आएगा। मैकेनिकल एंड बायोकेमिकल मैटर्स जो है वो दो मैटर्स है डाइजेस्टिव सिस्टम की। सो गाइज, ये एक बड़ा सा जो है एक अच्छा एमसीक्यू बन सकता है। गाइस, अब आगे बढ़ते हुए तो हम बात करते हैं तो आगे जो आता है अब तो digestive system consist of alimentary canal and associated glands. पूरा ये जो डाइजेस्टिव सिस्टम बना है वो एलिमेंट्री कैनाल से बना है और एसोसिएटेड ग्लैंड से बना है। गाइस, ये एलिमेंट्री कैनाल जो है वो उसके पे हम सबसे पहले बात करते हैं तो एलिमेंट्री कैनाल जो है वो स्टार्ट होती है एंटीरियर ओपनिंग माउथ से।
और ये जो है ख़त्म कहाँ होती है, तो ख़त्म होती है open out posteriorly through the anus. ये क्वेश्चन बन सकता है। यहाँ पे आपको मोस्ट ये जो एंटीरियर है और पोस्टीरियर है, ये जो दो वर्ड है वो आपको माइंड में रखने हैं। एंटीरियर से द माउथ और पोस्टीरियर से द एनस. गाइस जैसे ही माउथ खत्म होता है so after the mouth buccal cavity और ओरल कैविटी इज प्रेजेंट. गाइस जैसे ही माउथ खत्म होता है तो उसके बाद आता है बकल कैविटी या फिर आप कह सकते हैं उसको ओरल कैविटी, दोनों सेम है। ओरल कैविटी और buccal cavity has number of teeth and muscular tongue. Guys oral cavity और बकल कैविटी में नंबर ऑफ टीथ होते हैं और एक मस्कुलर टंग होती है। ईच टूथ सिंगुलर। गाइस अगर हम प्लूरल लिखते हैं यानी बहुत सारे लिखते तो यहाँ पे आता है टीथ, लेकिन हम यहाँ पे एक, एक पर्टिकुलर टूथ की बात करें, एक टीथ की बात करें, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे tooth. Is a fix in a socket of jawbone. एक जो टूथ होता है वो एक सॉकेट में फिक्स हुआ होता है। गाइस यहाँ पे सॉकेट यानी कि आप बोल सकते हैं एक होल है या फिर एक कंपार्टमेंट इसको बोलते हैं या फिर एक चेम्बर आप बोल सकते हैं, जिसमें एक जो टूथ है वो हमेशा फिक्स रहता है। ये जो टाइप का अटैचमेंट होता है इसको ठीकोडन बोलते हैं। ये जो एक टूथ जो है वो किसी भी जॉकेट में अटैच होता है, किसी भी होल में अटैच होता है, उसको उस टाइप का अटैचमेंट को बोलते हैं thecodont. During whole life majority of mammals including humans form two sets of teeth. ये जो पूरे लाइफ टाइम की हमारी जर्नी रहती है उसमें हमारे दो प्रकार के टीथ जो है वो आते हैं। पहला जो होता है वो टेम्पररी मिल्क, यहाँ पे हम गुजराती में इसको कहते हैं दूधिया दांत। ये जो टेम्पररी मिल्क है या फिर आप कह सकते हैं इसको डेसिडियस टीथ, वो जो है सबसे पहले आते हैं। देन ये जो रिप्लेस हो जाते हैं, जैसे ये हमारी एज बढ़ती है तो ये रिप्लेस होके सेकंड इज परमानेंट और एडल्ट टीथ। ये जो परमानेंट और एडल्ट टीथ जो है वो हमारे लाइफ लाइफ टाइम तक, लास्ट मोमेंट तक चलते हैं। और इस टाइप के डेंटिशन को कहते हैं डिफोडेंट। ये जो है टाइप का डेंटिशन होता है इसको हम कहेंगे डिफोडेंट। गाइस देन हम जैसे कि आप पेज टर्न करोगे 257 से 258 पे आओगे तो ये एक आपके सामने एक फिगर होगा। गाइस ये जो फिगर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट फिगर है। इसमें शायद जो है आपको नीट में ऐसा कर सकते हैं कि यही फिगर दे दे और इसमें से जो दो तीन लेबल्स जैसे कि यहाँ पे जेजुनम है, पैंक्रियास है, स्टमक है या फिर कोई भी दो तीन लेबल जो है वो मिसिंग कर सकते हैं और उसके ऑप्शंस में आपको पूछ सकते हैं कि यहाँ पे कौन सा पार्ट है, यहाँ पे कौन सा पार्ट है। सो ये शायद आपको पूछ सकते हैं। सो NCERT का ये लेबल भी आप टिक मार्क ज़रूर कीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू के लिए। गाइस जैसे कि हम अब आगे बढ़ते हुए अगर हम बात करते हैं तो an adult human consist of 32 permanent teeth. Adult human में 32 टाइप्स के परमानेंट टीथ होते हैं। पहला जो होता है वो 4 टाइप्स के होते हैं। पहला जो है इंसीजर, दूसरा जो है कैनाइन और तीसरा जो है प्रीमोलर।
और जो चौथा है वो है molar. Heterodont dentition means teeth are of different types. जैसे कि आप NCERT एक, एक ला-, जैसे लाइन बाय लाइन रीड करोगे सो यहाँ पे एक वर्ड आएगा हेटेरोडंट। सो हेटेरोडंट का मीनिंग जो होता है कि सारे जो टीथ हैं, जो ये मोलार है, प्री मोलार है, वो अलग-अलग टाइप्स के हैं। अगर ये सेम टाइप के होते हैं तो उसको बोलते हैं होमोडंट या फिर हम कह सकते हैं आइसोडंट। ये लाइन जो है NCERT में नहीं है, ये for your kind of knowledge है या फिर शायद ये आ भी सकता है। तो ये जो है वर्टिब्रेट्स में मोस्टली ऐसा होता है। इस टाइप के अटैचमेंट जो सेम टाइप अगर होते हैं तो इसको बोलते हैं होमोडंट या फिर आइसोडंट, या फिर अगर डिफरेंट टाइप ऑफ डेंटिशन होते हैं तो उनको बोलते हैं हेटेरोडंट। गाइस अरेंजमेंट यहाँ की बात की है तो नेक्स्ट जो है अरेंजमेंट की बात की है तो टीथ का जो अरेंजमेंट होता है, जैसे कि ये मेरा फुल माउथ है, यहाँ से अगर हम मिडल में मैं कट करूँगा तो ये एक हाफ बन जाएगा, ये हाफ बन जाएगा। सो यहाँ अपर जो में और लोअर जो में मेरा जो डेंटल फॉर्मूला होगा 2 1 2 3 2 1 2 3, यानी 2 इंसीजर होंगे, 1 जो है वो, अ, सी होगा, थ-, 2 जो है वो प्री मोलार होगा और 3 जो है मोलार होगा। ये मेरा डेंटल फॉर्मूला रहेगा, अ, ये जो मेरा अरेंजमेंट रहेगा। सो गाइस ये एक इंपॉर्टेंट बनता है कि ये जो 2 1 2 3 जो है वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये शायद एमसीक्यूज में आ सकता है। सो जैसे कि आप यहाँ पे फिगर में देख सकते हैं, ये एक फिगर भी इंपॉर्टेंट है, शायद ये लोग दो मिसिंग कर दे और आपको पूछ ले कि यहाँ पे कौन सा आएगा। सो ये एक इंपॉर्टेंट है। The hard surface of teeth made of of enamel. Guys ये जो टीथ का सरफेस होता है, जो हार्ड सरफेस होता है, वो इनेमल से बना हुआ होता है, जो मास्टिफिकेशन ऑफ फूड में हेल्प करता है। मास्टिफिकेशन ऑफ फूड जो है उसका मतलब होता है च्यूइंग ऑफ फूड, मतलब जैसे कि आप फूड को च्यू करते हो तो ये इनेमल सरफेस जो है वो बहुत हार्ड होता है और हेल्प करता है ये फूड को च्यू करने में। Tongue is freely movable muscular organ attached to a floor of buccal cavity और oral cavity by frenulum. Guys tongue जो है वो एक मूवेबल मस्कुलर ऑर्गन है और ये फ्रीली मूवेबल है, एकदम फ्रीली मूवेबल है, मस्कुलर ऑर्गन है और ये बकल कैविटी और या फिर हम ओरल कैविटी कह सकते हैं उसके फ्लोर पे अटैच है। तो कैसे फ्लोर पे अटैच है, तो ये फ्रेनुलम नाम से अटैच है। गाइस यहाँ पे आप फ्रेनुलम देख सकते हैं, ये टंग के नीचे जो है ये जो है ये इसको बोलते हैं फ्रेनुलम। गाइस ये फ्रेनुलम से जो है टंग जो है वो अटैच्ड होता है। सो, यहाँ से ये फ्लोर से अटैच होता है, इसको बोलते हैं frenulum. Upper surface of tongue has papillae which has taste buds. Guys जो टंग का अपर सरफेस होता है उसमें बहुत सारे पैपिलेस होते हैं, हर एक बहुत सारे ये जो पैपिलेस होते हैं उसमें टेस्ट बड्स होते हैं। लेकिन एक टाइप है, बहुत ऐसे तो 4 टाइप्स के पैपिले होते हैं, इसमें से एक जो टाइप है फिलीफॉर्म पैपिले, उसमें टेस्ट बड्स नहीं होते, उसमें जो टेस्ट बड्स जो हैं वो एक एब्सेंट होते हैं। गाइस यहाँ पे मैंने एक फिगर बताया है पैपिले ऑफ टंग का। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे है फंजीफॉर्म पैपिले, सर्क्यूमवैलेट पैपिले, यहाँ पे देख सकते हैं फोलिएट पैपिले, फिलीफॉर्म पैपिले, ये सारे पैपिलेज हैं गाइस। सो ये इसमें से जो फिलीफॉर्म पैपिले है उसमें टेस्ट बड्स नहीं होते।
After oral cavity short pharynx is present which serve as a common passage for food and air. जैसे ये ओरल कैविटी जो है ख़त्म होता है, सो यहाँ पे शॉर्ट फेरिंग्स जो है, यहाँ पे एक फेरिंग्स होता है, प्रेजेंट होता है, जो फूड एंड एयर के लिए कॉमन पैसेज है, यानी दोनों को ये अलाउड करता है। तो इसोफेगस एंड ट्रैकिया, ट्रैकिया इसको कहते हैं wind pipe, opens into a pharynx. Guys जो इसोफेगस एंड ट्रैकिया जैसे ही ख़त्म होते हैं, सो यहाँ पे ये दोनों जो है ओपन होते हैं फेरिंग्स में। Cartilaginous flap called epiglottis prevents the entry of food into the glottis. Guys यहाँ पे एक ग्लॉटिस होता है, सो उसके ऊपर एक फ्लैप जैसा होता है, कार्टिलेजिन कार्टिलेजिनियस से फ्लैप बना हुआ होता है। ये जो फ्लैप है वो कवर करता है ग्लॉटिस को, ताकि जैसे ही हम खाना खाए सो ये खा ये जो जो हमारा वो होता है विंड का जो ट्रैक होता है उसमें वो खाना चला ना जाए। अगर वो चला जाएगा तो प्रॉब्लम होगा। सो ये ग्लॉटिस जो है, एपिग्लोटिस जो है वो उस टाइम प्रिवेंट करता है। मैक्सिमम टाइम नीट में ये क्वेश्चन आ चुका है कि एपिग्लोटिस का फंक्शन क्या है, या फिर ऐसा नीट में आ चुका है that which organ prevents the entry of food into the glottis. So epiglottis जो है वो इसका एक आंसर रहता है। गाइस अब हम बात करते हैं इसोफेगस की। सो गाइस इसोफेगस जो है वो एक थीन है, एक लॉन्ग ट्यूब से बना हुआ है, एक लॉन्ग ट्यूब है इसोफेगस जो एक्सटेंड्स करता है posteriorly passing through the neck. ये पोस्टीरियरली पास करता है नेक से, थोरैक्स से and diaphragm and goes to J shaped bag structure called stomach. ये जो है जे शेप्ड स्टमक जो है वहां तक एक्सटेंड करता है oesophagus. Muscular sphincter gastroesophageal regulates the opening of oesophagus into a stomach. Muscular sphincter जो है गैस्ट्रो इसोफेगल जो है वो रेगुलेट करता है इसोफेगस से स्टमक में। सो गाइज ये जो है एक एमसीक्यू टाइप बन सकता है दैट कौन सा स्फिंक्टर जो है वो रेगुलेट करता है opening of oesophagus into a stomach. ये एक बड़ा एमसीक्यू बन सकता है नीट में या फिर आपके किसी भी स्कूल एग्जाम्स में। गाइस देन यहाँ पे इसोफेगस का अगर आपको डिस्क्रिप्शन पूछ सकते हैं तो आप ऐसा लिख सकते हो कि oesophagus is a thin long tube है, एक्सटेंड करता है और पास होता है नेक से, थोरैक्स से, डायग्राम से, देन जो है वो स्टमक में एंड होता है। देन ये जो स्टमक इसोफेगस से जैसे स्टमक है तो यहाँ पे एक बीच में एक स्फिंक्टर होता है जो रेगुलेट करता है, जिसका नाम है गैस्ट्रो इसोफेजियल। ये जो स्फिंक्टर है वो हेल्प करता है और रेगुलेट करता है opening of oesophagus into a stomach. Guys then हम बात करते हैं स्टमक की। सो, यहाँ पे अब स्टमक की बात करते हैं तो स्टमक जो है वो उसका लोकेशन सबसे पहले आपको लर्न करना होगा। लोकेशन जो है upper left part of abdominal cavity. इसका जो लोकेशन है वो ये है कि upper left part of abdominal cavity. इसके जो है चार पार्ट्स हैं। पहला पार्ट जो है कार्डियक, जहाँ पे इसोफेगस ओपन होता है, जैसे इसोफेगस जो है खत्म होता है सो वो स्टमक के पहले पार्ट में एंटर होता है। वो स्टमक का पहला पार्ट जो है वो है कार्डियक, दूसरा पार्ट जो है फंडिक, और थर्ड जो है बॉडी, जिसको हम बोलते हैं बॉडी, जिसका हम बोल सकते हैं मेन सेंट्रल रीजन।
चौथा जो है पायरोलिक पोर्शन, जो ये जो फोर्थ नंबर है वो है पायरोलिक पोर्शन। सो यहाँ पे आप फिगर देख सकते हैं, ये पूरा NCERT का ही है, कार्डियक, फंडस, पायरोलिक। और यहाँ पे इसोफेगस सबसे पहले जाता है कार्डियक में, देन फंडस में और फिर जाता है पायरोलिक में। ये इसका फिगर आप देख सकते हैं। जो पायरोलिक पोर्शन है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में ओपन होता है। गाइस यहाँ पे स्टमक का डिस्क्रिप्शन जो है वो इतना ही दिया है NCERT में। देन यहाँ पे लिखा है कि पायरोलिक पोर्शन जो है, जो लास्ट पार्ट है स्टमक का, वो ओपन्स होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। जैसे ही पायरोलिक पोर्शन जो है वो ख़त्म होता है तो वो स्मॉल इंटेस्टाइन के पहले जो पार्ट है स्मॉल इंटेस्टाइन का उसमें एंटर होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन का यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिया गया है। स्मॉल इंटेस्टाइन जो है वो थ्री रीजन्स में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला जो है वो है सी शेप डिओडिनम, दूसरा जो है long coiled middle jejunum, third number पे है हाईली कॉइल्ड इलियम। गाइस यहाँ पे आपको स्मॉल इंटेस्टाइन के जो थ्री पार्ट्स है उसका नाम जो है वो लर्न करना पड़ेगा। आपको मगअप करने की कोई भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आपको उसको पहले समझना है कि क्या होता है। तो जैसे, जैसे कि मैं यहाँ पे खुद बोल रहा हूँ कि जैसे कि स्मॉल इंटेस्टाइन है, फिर इसका पहला पार्ट जो है सी शेप डिओडिनम है, दूसरा जो है लॉन्ग कॉइल मिडल जेजुनम है, थर्ड जो है जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो हाईली कॉइल्ड हीलियम है। कि आपको ऐसे मीन्स सीक्वेंस वाइज इसको एक समझना है और लर्न करना है। आप पूरा अगर लर्न करने जाओगे या रट्टा मारने जाओगे तो शायद ये आप कुछ समय के बाद भूल जाओगे। सो अंडरस्टैंड करके लर्न करना है। C shape duodenum, long coiled middle jejunum, highly coiled ileum. The opening of stomach into a small intestine is regulated by pyloric sphincter. Guys जैसे कि हमने बात की, जैसे कि इसोफेगस से स्टमक में जो है एक स्फिंक्टर था, वैसे ही यहाँ पे एक स्फिंक्टर है जो ये रेगुलेट करता है। जैसे ही स्टमक जो है वो एंटर होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, जैसे ही stomach leads to a small intestine, so यहाँ पे जो है ओपनिंग है पायरोलिक स्फिंक्टर। ये एक एमसीक्यू में आ सकता है कि कौन सा स्फिंक्टर जो है वो हेल्प रेगुलेट करता है opening of stomach into a small intestine. Guys then यहाँ पे मैंने एक फिगर दिया है जो इससे आप जो है आसानी से अंडरस्टैंड कर पाओगे। ये रहा स्मॉल इंटेस्टाइन, ये है डिसेंडिंग कॉलोन, ये जो है आगे आएगा। सो यहाँ पे आप अंडरस्टैंड कर सकते हो बेटर। गाइस जैसे ये स्मॉल इंटेस्टाइन खत्म होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन का इतना ही पोर्शन जो है NCERT में दिया हुआ है। देन जो है आता है large intestine. Guys ileum open होता है लार्ज इंटेस्टाइन में। जैसे ये जो लास्ट पार्ट है स्मॉल इंटेस्टाइन का वो खत्म होता है तो उसका जो लास्ट पार्ट है उसका नाम है इलियम। सो इलियम जो है वो लार्ज इंटेस्टाइन में ओपन होता है। लार्ज इंटेस्टाइन हर एक चीज़ का एक पार्ट्स है, तो यहाँ पे लार्ज इंटेस्टाइन जो है उसके पास थ्री पार्ट्स हैं, caecum, colon and rectum. Caecum, colon and rectum. Caecum जो है वो एक स्मॉल ब्लाइंड सैक है जिसके पास बहुत सारे सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे दिया है ऑब्लिकॉट एनेरोप्स। ये क्वेश्चन आ सकता है कि लार्ज इंटेस्टाइन के कौन सा ऐसा पार्ट है जिसमें सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है, सो उसका आंसर आएगा सिकम। ये एक एमसीक्यू में आ सकता है।
Then a narrow finger like tubular projection, the vermiform appendix arises from cecum. It is the vestigial organ. Guys यहाँ पे एक narrow finger like tubular projection नाम का एक यहाँ पे एक ऑर्गन है वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स। आप जैसे ही आगे फिगर में देखोगे, पहली वाली फिगर में तो आपको पता चलेगा वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स ये जो है सिक्कम से अराइज होता है और ये एक वस्टाइजियल ऑर्गन है, मीन्स यूजलेस है, इसका कोई यूज़ नहीं होता किसी भी बॉडी फंक्शंस में। पहले होता था लेकिन अभी जो इवोल्यूशन के टाइम पे ये हो गया हमारा बॉडी इतना डेवलप, सो इस जो ये जो ऑर्गन है अपेंडिक्स है वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स, उसका यूज़ नहीं होता। गाइस ये सिक्कम जो है वो कोलोन में ओपन होता है। अब कोलोन जो है उसके जो पार्ट्स हैं वो फोर पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सो कोलोन के हम चार पार्ट देखते हैं तो कोलोन के ये चार पार्ट जो है एन एसेंडिंग, दूसरा जो है और ट्रांसवर्स, थर्ड जो है और डिसेंडिंग और फोर्थ जो है सिग्मॉइड कोलोन। गाइस ये जो डिसेंडिंग पार्ट है वो रेक्टम में ओपन होता है, which opens out through anus. Rectum जो है वो एक लास्ट पार्ट, जैसे ही हमने देखा इंटेस्टाइन का, लार्ज इंटेस्टाइन का एक लास्ट पार्ट है। सो ये थर्ड नंबर का जो है डिसेंडिंग जो है वो रेक्टम में ओपन होता है और ये जो रेक्टम है वो ओपन्स आउट होता है एनस से। गाइस मैं थोड़ा सा यहाँ से NCERT से बाहर गया हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि ये जो चीज़ है शायद अगर आप अंडरस्टैंड करते हो तो आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा। यहाँ पे मैंने small intestine and large intestine के फंक्शंस ऐड किए हैं तो शायद आपको समझ में आए कि ये क्या फंक्शंस ऐड करते हैं। NCERT में नहीं है लेकिन शायद आपको काम आ जाए, यूज़ हो सकते हैं। Small intestine completes the digestion of proteins, carbohydrates, fats and nucleic acid. Small intestine जो है वो प्रोटीन्स है, कार्बोहाइड्रेट्स है, फैट्स है और न्यूक्लिक एसिड का जो जो भी Digestion है वो कंप्लीट करता है। Secretive digestive enzymes and certain hormones such as secretin and duocrinin, यानी कि कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो है और कुछ हार्मोन्स जैसे कि सिक्रेटिन है, डिओक्राइनिन है, वो जो है सिक्रेट करता है स्मॉल इंटेस्टाइन। गाइस then मैंने बात की है लार्ज इंटेस्टाइन के फंक्शन के बारे में। तो लार्ज इंटेस्टाइन का फंक्शन जो है वो ये है कि इसका मेन फंक्शन सबसे पहले जो है वो absorption of water and eliminate solid waste. ये मैक्सिमम Absorption करता है वाटर का और सॉलिड वेस्ट को जो है एलिमिनेट करता है। और कुछ अमाउंट का vitamin K and vitamin B complex जो है यहाँ पे लार्ज इंटेस्टाइन में जो है मैन्युफैक्चर होता है। जैसे कि मैंने आगे बताया कि यहाँ पे वो सिम्बायोटिक हॉस्ट था, बैक्टीरियाज था, इसलिए ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म था वहाँ पे। सो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे कि एक बैक्टीरिया जो है वो small amount of vitamin K and vitamin B complex जो है यहाँ पे मैन्युफैक्चर करते हैं। सो ये जो दो फंक्शंस है वो थोड़ा सा NCERT के बाहर के थे लेकिन शायद आपको यूज़ आ जाए। Then हम बैक टू NCERT आते हैं। बैक टू NCERT में जो है वो है histology of alimentary canal. Guys wall of canal from oesophagus to rectum.
मीन्स ये जो एलिमेंट्री कैनाल है वो इसोफेगस से अराइज होती है और रेक्टम जो है लार्ज इंटेस्टाइन का जो पार्ट है वहाँ तक ख़त्म होती है। और वहाँ तक ख़त्म होते होते उसके चार पार्ट्स हैं। पहला पार्ट जो है सेरोसा, दूसरा जो है मस्कुलरिस, थर्ड जो है सब म्यूकोसा और फोर्थ जो है म्यूकोसा। गाइस अगर आप इलेवेंथ में हो और स्कूल में हो सो ये जो क्वेश्चन है आपकी स्कूल एग्जाम में थियरी में आ सकता है, that explain the short note on histology of alimentary canal. So यहाँ पे आप मेरी तरह जो है सीक्वेंस वाइज लिख सकते हो। मैंने हर एक जो लेयर है उसका एक्सप्लेनेशन दिया है। गाइस यहाँ पे मैंने NCERT का ही फिगर उठाया, जैसे कि आप देख सकते हो सेरोसा है, inner circular, outer longitudinal, muscularis है, सब म्यूकोसा है, म्यूकोसा है और ल्यूमन है। गाइस ये फिगर जो है वो भी आ सकती है नीट पर्सपेक्टिव अगर हम बात करें, यहाँ पे वो दो तीन लेबल को हटा के जो है आप उसका पूछ सकते हैं। सो ये एक फिगर भी एक इंपॉर्टेंट रह सकती है नीट पर्सपेक्टिव के। देन हम बात करते हैं अलग अलग जो ये लेयर्स हैं उसमें मैंने हर एक का जो फंक्शन है NCERT में जो मेंशन किया है वो यहाँ पे मैंने लिखा है। सेरोसा, तो सेरोसा जो है वो इनर मोस्ट लेयर है और ये मीजो एपिथेलियम से बनी हुई है या फिर हम कह सकते हैं मीजोथेलियम से बनी हुई है और कुछ कनेक्टिव टिश्यू से बनी हुई है। देन दूसरा पार्ट जो आता है मस्कुलरिस, तो मस्कुलरिस जो है वो स्मूथ मसल्स जो है उनसे बनी हुई है और ये इनर जो है उसका सर्कुलर है और आउटर जो है लॉन्जिट्यूडनल है। And oblique muscle layer may present in some regions, और कुछ जो रीजन्स है उसमें ऑब्लिक मसल लेयर जो है वो भी प्रेजेंट हो सकती है। सो, पहला हमने देखा सेरोसा और दूसरा देखा मस्कुलरिस। सेरोसा जो है वो इनर मोस्ट लेयर है, मेसोथेलियम से बनी है और कुछ कनेक्टिव टिश्यू से बनी है। मस्कुलरिस जो है वो स्मूथ मसल से बनी है और अरेंज है, वो अरेंज किस तरह से, तो इनर वो सर्कुलर है और आउटर जो है वो लॉन्जिट्यूडनल है और कुछ ऑब्लिक मसल लेयर है उसमें शायद प्रेजेंट हो सकते हैं कुछ कुछ रीजन्स में। सो यहाँ पे आप इस तरह से जो है याद कर सकते हो और मेंशन कर सकते हो अपने आंसर्स में। देन थर्ड लेयर की हम बात करते हैं तो थर्ड लेयर यहाँ पे मैंने लिखा है सब म्यूकोसा। सो गाइस सब म्यूकोसा जो है वो बहुत सारे लूज कनेक्टिव टिश्यू से बना हुआ है, नर्व्स है, ब्लड है या लिम्फ जो है इनसे ये बना हुआ है। Gland also present in sub mucosa in duodenum. Guys अगर हम डिओडिनम में, जैसे कि मैंने बात की सबसे पहले कि ये जो है एलिमेंट्री कैनाल जो है वो इसोफेगस से स्टार्ट हो रही है और रेक्टम में ख़त्म होती है, तो बीच में जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है और स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट जो है वो डिओडिनम है। तो डिओडिनम में ये जो है सब म्यूकोसा लेयर जो है वहाँ पे सब म्यूकोसा लेयर होती है, तो उसमें ग्लैंड्स भी प्रेजेंट हो सकते हैं। देन ये यहाँ पे लास्ट जो लेयर आती है म्यूकोसा। गाइस म्यूकोसा जो है वो इनर मोस्ट लेयर है और lining the lumen of alimentary canal. Lumen जो है वो सबसे अंदर है एलिमेंट्री कैनाल के, तो ये जो म्यूकोसा है वो उसको पूरा सराउंड करती है, पूरा लाइन करती है। This layer forms regular folds rugae in stomach and small finger like villi in small intestine. Guys ये जो म्यूकोसा लेयर जो है वो इनर मोस्ट लेयर है और सबसे पहले तो ये ल्यूमन को पूरा लाइन करती है और ये जो लेयर है एक रेगुलर फोल्ड्स रजे जो है वो फॉर्म करती है स्टमक में and small finger like villi in small intestine. Guys ये जो है लेयर जो है वो स्मॉल फिंगर प्रोजेक्शन जैसे कि विली है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में फॉर्म करती है। सो, सबसे पहले तो एक रेगुलर फोल्ड्स जो रजे जो है वो फाइन फॉर्म करती है स्टमक में और small finger like villi in small intestine. ये भी NCERT बेस्ड ही फिगर है, आपको ये लर्न करना ज़रूरी है। NCERT के हर एक फिगर जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। The cell lining the villi produces microscopic, microscopic projections called microvilli, giving brush border appearance. Guys जो विली के जो सेल हैं वो एक माइक्रोस्कोपिक प्रोजेक्शन को फॉर्म करते हैं जिसका नाम है माइक्रोविली, जो है एक ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस देता है और सरफेस एरिया को इनॉर्मसली जो है वो बढ़ा देता है। कौन? सो ये माइक्रोविली। सो यहाँ पे एक क्वेश्चन बन सकता है कौन जो है वो इंक्रीज करता है सरफेस एरिया। सो यहाँ पे आंसर आएगा माइक्रोविली। ये आपको नीट में आ सकता है। Villi are supplied with network of capillaries and large lymph vessels called lacteal. Guys villi जो है वो बहुत सारे network of capillaries and large lymph vessels से सप्लाई होती है, इसको बोलते हैं लैक्टियल। अगर लैक्टियल जो है उसको आपको कुछ अलग तरह से समझना है तो एक और चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी है, lacteal is a lymphatic capillary that absorbs dietary fats in villi. ये जो लैक्टियल होता है वो बहुत सारे लिम्फेटिक कैपिलरी होती है और ये एब्जॉर्ब करता है डाइटरी, जो डाइटरी फैट्स जो होते हैं विली को Absorption में हेल्प करते हैं। ये जो फैट्स है वो इजीली एब्जॉर्ब हो जाते हैं जैसे ये जो लिम्फेटिक कैपिलरी प्रेजेंट होती है। देन हम बात करेंगे mucosal epithelium has goblet cells which secrete mucus which helps in lubrication. Guys mucus जो है उसमें म्यूकोसल एपिथेलियम होता है, मतलब ये जो म्यूकस ही जो है वो जो यहाँ पे हमने लास्ट जो लेयर था एलिमेंट्री कैनल का म्यूकोसा, ये जो है वो गोबलेट सेल्स को, गोबलेट सेल्स होते हैं इनके पास और ये सिक्रीट करता है म्यूकस जो ल्यूब्रिकेशन में जो है हेल्प करता है। मीन्स ल्यूब्रिकेशन का मीनिंग क्या होता है? ल्यूब्रिकेशन का मीनिंग ये होता है कि रिमूव करना फ्रिक्शन, अगर कोई भी एक दो सरफेस है तो उसको रिमूव करने का उसको बोलते हैं lubrication. Guys mucosa also form glands in stomach called as a gastric glands. ये जो म्यूकोसा है एलिमेंट्री कैनाल का वो ग्लैंड भी फॉर्म करता है, gastric glands in stomach and crypts in between the bases of villi in intestinal intestine called crypts of Lieberkühn. Guys ये जो म्यूकोसा है वो स्टमक में ग्लैंड्स फॉर्म कर रहा है जिसका नाम है गैस्ट्रिक ग्लैंड्स, और क्रिप्स फॉर्म करता है विली के बेसिस पे इंटेस्टाइन में जिसको बोलते हैं क्रिप्स ऑफ लिबरकन। गाइस ये एमसीक्यू बन सकता है कि ये क्रिप्स का नाम क्या है।
All four parts shows modification in different parts of alimentary canal. ये जो भी चार पार्ट हैं ये अलग-अलग मॉडिफिकेशन दिखाते हैं एलिमेंट्री कैनाल का। सो गाइज अब तक हमने यहाँ पे पढ़ा पेज नंबर 260 में, थैंक्स अ लॉट। और अब हम जो है हमारा जो अपकमिंग लेक्चर जो है उसमें हम देखेंगे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स एंड देन हम देखेंगे digestion of food. Digestion of food जो है वो एक आईएमपी टॉपिक है और थोड़ा सा बड़ा है, तो उसके लिए एक मैं सेपरेट लेक्चर रखूँगा, वो आएगा पार्ट 3 में। पार्ट 2 में हम पढ़ेंगे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। सो गाइज ये मेरा था फर्स्ट जो है टीचिंग का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना, और अगर आपको थोड़ी सी भी कोई प्रॉब्लम लगी हो as is my first lecture, so आप मुझे comment section में जो है बता सकते हो, या फिर मुझे आप instagram पे भी बता सकते हो। मेरा instagram का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। गाइस एक और चीज़ मुझे बोलनी है कि ये जो भी नोट्स जो हैं वो अगर आपको देखने हैं या फिर आपको उसका स्क्रीनशॉट लेना है तो नीचे आप मेरे लिंक में चेक कर सकते हैं, आप मेरा ब्लॉग जो है उसमें पढ़ सकते हैं। ये पूरे ब्लॉग में मैंने जो है ये नोट्स जो है अपलोड किए हैं, सो वहाँ आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको नोट करना है तो वहाँ से भी आप नोट कर सकते हैं। So guys thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you so much.